जय हिंद एंड हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि UKPSC jail warder online form 2022 के बारे में कि कैसे आपको ये form step by step registration से लेकर के प्रिंट तक भरना है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर अभी जो आप वीडियो में देख सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जॉब्स ज्ञान डॉट इन है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे ही आप लिंक ओपन करेंगे तो आपके सामने इस रिक्रूटमेंट की जानकारी आ जाएगी, जहां पर आपको जानने को मिलेगा कि ये भर्ती आपकी 238 पद पर निकाली है। जॉब लोकेशन आपकी ऑब्वियसली उत्तराखंड रहेगी, बट अभी यहां पर एक सवाल आपका ये बनेगा कि क्या इसमें अन्य स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। तो मैं आपको सिंपली दो वर्ड के अंदर बता दूं या फिर कह लीजिए कि दो सेंटेंस के अंदर कि अगर आपने आपकी 10वीं और 12वीं उत्तराखंड स्थित जो स्कूल कॉलेज है वहाँ से की है तो आप चाहे फिर किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा जो आपकी एज जो फॉर्म भरने की डेट है वो 15 नवंबर 2022 से लेकर के 5 दिसंबर 2022 है। अप्लाई करने के लिए किसी भी कैटेगरी कैंडिडेट से कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं ली जाएगी। किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज है वो आप चेक कर सकते हैं एंड अप्लाई करने के लिए आपसे 12वीं की योग्यता मांगी है। ये सब जानकारी आपने यहाँ पर चेक कर लेनी है। चेक करने के बाद में आप यहाँ पर आएंगे इंपॉर्टेंट लिंक्स के सेक्शन में और अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर फर्स्ट जो रो है उसमें देखने को मिल सकती है आपकी पोस्ट, आपको क्लिक here to apply पर क्लिक करना है। अभी आपके सामने इंस्ट्रक्शन से आपको इनको चेक करके अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। अप्लाई नाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको आपकी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। तो सबसे पहले आता है कैंडिडेट नेम, यानी कि आपको आपका नाम टेंथ की मार्कशीट के अनुसार एंटर करना है। फिर यहाँ पर अगर आपकी शादी हो चुकी है तो पति का नाम देंगे, नहीं तो आपको आपके फादर का नाम एंटर करना होगा। इसको एंटर करने के बाद में आता है मदर्स नेम, यानी कि आपकी माताजी का नाम, तो वो आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए। अब आपसे पूछा कि जब ये भर्ती यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा पहले निकाली गई थी तो क्या आपने तब भी इसमें अप्लाई किया था? अगर हाँ तो आप यस करेंगे। यस करने के बाद में उस वक्त का आपके पास अगर रजिस्टर नंबर है, सॉरी एप्लीकेशन नंबर है, वो यहाँ पर आपको देना है। अगर आपने उस वक्त अप्लाई किया था और आप रजिस्टर नंबर भूल चुके हैं तो आप यहाँ पर सिंपली नो कर दीजिए और नए सिरे से इस फॉर्म को भर दीजिए। डीओबी आपकी क्या वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, पहले डे, इसके बाद में आपका मंथ एंड यहाँ पर जो भी आपका ईयर है वो भी आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपका जेंडर क्या है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है, मैरिड हो अनमैरिड हो, वो आपको सिलेक्ट करना है। नेशनलिटी में आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे आपका स्टेटस एंड then यहाँ पर आता है रिक्वायर्ड एलिजिबिलिटी। तो यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा कि is your name registered in any district employment office located in Uttarakhand state. अगर हाँ तो यस करें, नहीं तो आपको नो करना है। अगर आप यस करते तो आपको आपका रजिस्टर नंबर एंटर करना है और फिर किस एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में आप रजिस्टर्ड है वो आपको सिलेक्ट करना है।
डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन आपको बतानी है, कब तक आपका रजिस्ट्रेशन वैलिड है वो भी आपको डेट देनी होगी। अगर आप रजिस्टर्ड नहीं है तो आप यहाँ पर नो कर दीजिए। Are you employed, अगर हाँ तो यस करें, नहीं तो आपको नो करना है। एम्प्लॉयड का मतलब है कि अभी आप जो करंट में कोई जॉब कर रहे हैं। अब गाइज मैं आपको बताने वाला हूँ एक स्पेशल जानकारी, और अगर आप इस पार्ट को स्किप करने की सोच रहे हैं तो रुकिए, दो मिनट अपनी लाइफ के इस पर लगा दीजिए। रिलेबल कोर्सेज का ब्रेकडाउन है, you will get to know an amazing opportunity and chance of a life time. तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि रिलेबल टेस्ट के बारे में तो मैं आपको काफ़ी बार बता चुका हूं। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप एक फ्री टेस्ट देके इंडिया की 800 प्लस टॉप कंपनीज में जॉब ले सकते हैं, जैसे कि Ola, Upgrade, Swiggy and many more these type of companies. तो यहां पर अभी बात करते हैं हम कि how to make sure that you clear these test and get placed in these companies, यानी कि कैसे आप रिलेबल टेस्ट को दे करके क्लियर करेंगे एंड आप इन बड़ी कंपनीज के अंदर जॉब पाएंगे। मैं आपको ये भी बता दूं कि ऑलरेडी 18 करोड़ प्लस वर्थ की जॉब रिलेबल के माध्यम से दी जा चुकी है इन बड़ी कंपनी के अंदर, जो कि पॉसिबल हो पाया रिलेबल कोर्सेज के माध्यम से, यानी कि रिलेबल कोर्सेज के माध्यम से उन्होंने प्रिपरेशन की एंड एग्जाम को क्लियर किया है। ये जो रिलेबल कोर्सेज है ये आपका आता है 40 डेज सेटिस्फैक्शन गारंटी। ये कोर्सेज किसी दूसरे अप, अपस्किलिंग प्लेटफॉर्म से अलग है। रिलेबल अपने कोर्सेज पे इतना कॉन्फिडेंट है कि अगर आपको लगता है कि आप इस कोर्स के लिए फिट नहीं है या फिर आप लर्निंग एक्सपीरियंस एंजॉय नहीं कर पा रहे तो आप 40 डेज के अंदर आप फुल रिफंड ले सकते हैं, यानी कि आप इसको बैक कर सकते हैं और पूरा रिफंड वापस कर सकते हैं। आपसे कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा कि आप इसको क्यों रिफंड क्यों रिफंड कराना चाहते हैं, आपको तुरंत इसका रिफंड दे दिया जाएगा। एंड ये जो कोर्स है ये आपका सिर्फ रिलेबल टेस्ट के लिए नहीं है। These courses are curated to help you develop your skills from basic to advance, मतलब फ्रेशर हो या working professional, you can learn and get job in ten different categories like coding, data science, sales, HR, digital marketing and many more through these courses. तो यहाँ पर आपके पास काफ़ी अच्छा मौका है इस कोर्सेज के माध्यम से इस टेस्ट को क्लियर करने का। और अगर आप सफल करना चाहते हैं अपनी कैटेगरी से दूसरी कैटेगरी में तो आप इस कोर्स के माध्यम से प्रिपरेशन करेंगे एंड आप किसी अन्य कैटेगरी, जैसे कि मैंने आपको टेन कैटेगरीज यहाँ पर बताई है, उनके अंदर भी जा सकते हैं। आपको काफ़ी सारी चीज़ें इस कोर्स के माध्यम से सीखने को मिलेगी। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं, आपको पसंद आ रहा है, आपको सूट हो रहा है, तो आप इसको कंटिन्यू कीजिएगा, नहीं तो आप फोर्टी डेज के अंदर इसको रिफंड भी करा सकते हैं। तो गाइज there किस बात की है, आपको मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रजिस्टर लिंक एंड कोर्सेज का लिंक दिया है, जाइए उसको ज्वाइन कर लीजिए। आपका कोई भी सवाल डाउट हो कोर्सेज को लेकर के या फिर अन्य किसी जानकारी को लेकर के, तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। फिर थ्री पॉइंट है कि क्या आपने अपनी हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट अथवा इनके समकक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से उत्तीर्ण की है? अगर हाँ तो यस करें, नहीं तो आपको नो करना है।
अगला सवाल है कि क्या आप या आपके पति पत्नी या आपके माता पिता उत्तराखंड राज्य में सैनिक अर्धसैनिक बलों के नियमित कर्मचारी है जिनकी सेवाएं उत्तराखंड राज्य के बाहर स्थानांतरित नहीं की जा सकती है? अगर आप ऐसे कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर यस करना है, नहीं तो आपको नो करना है। क्या आप या आपके पति पत्नी या आपके माता पिता राजकीय अर्धशासकीय संगठन के नियमित कर्मचारी है जो उत्तराखंड राज्य में नियमित रूप से सेवा कर रहे हैं और जिनकी सेवाओं को उत्तराखंड राज्य से बाहर स्थानांतरित नहीं किया जा सकता? अगर आप ऐसे कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना है। Then यहाँ पर अगला सवाल है कि क्या आप या आपके बेसिकली ये आपके स्टेटस से अकॉर्डिंग है, आप इनको पढ़ेंगे और उसके अकॉर्डिंग आपको यस नो करना है। जो चीज़ आपके ऊपर लागू हो रही है उसका आंसर आपको यस में करना है और जो चीज़ आपके ऊपर लागू नहीं है उसमें आपको नो करना है। जैसे कि यहाँ पर फाइव पॉइंटर की क्या आप उत्तराखंड के स्थायी निवासी जो आजीविका या फिर शिक्षा के उद्देश्य से उत्तराखंड से बाहर रह रहे हैं, यानी कि क्या आप उत्तराखंड के स्थायी निवासी हैं और आप किसी काम से या फिर पढ़ाई की वजह से उत्तराखंड से बाहर रह रहे हैं, अगर आप ऐसे कैंडिडेट तो आप यस करेंगे, नहीं तो आपको नो करना है। फिर आपसे पूछे कि क्या आपके पति या पत्नी या आपके माता पिता उत्तराखंड के स्थायी निवासी है जो आजीविका या शिक्षा के उद्देश्य से उत्तराखंड से बाहर रह रहे हैं, अगर आप ऐसे कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर आप यस करेंगे, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना है। अब आती है डोमिसाइल डिटेल, तो डोमिसाइल ऑफ उत्तराखंड, क्या आप उत्तराखंड के स्थायी निवासी है? अगर हाँ यस, नहीं तो आपको नो करना है। अगर आप यहाँ पर नो करते हैं तो आपको यहाँ पर कोई अतिरिक्त इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है, बट अगर आप यहाँ पर यस करते हैं तो यस करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आपसे कोई अतिरिक्त इन्फॉर्मेशन तब भी नहीं ली जा रही है। अब यहाँ पर आता है कैटेगरी, तो जो जो भी आपकी कास्ट कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपकी कैटेगरी ओबीसी है या फिर एससी एसटी है तो आप कास्ट कास्ट सर्टिफिकेट की जानकारी देंगे, जिसमें कि आप यहाँ पर किस अथॉरिटी के द्वारा आपका सर्टिफिकेट इशू हुआ है वो सिलेक्ट करेंगे। फिर कब आपका सर्टिफिकेट इशू हुआ है वो आप यहाँ पर डेट सेलेक्ट करेंगे। सर्टिफिकेट नंबर आप यहाँ पर अपना एंटर करेंगे। सर्टिफिकेट इशूइंग डिस्ट्रिक्ट, किस डिस्ट्रिक्ट से आपका सर्टिफिकेट इशू हुआ है वो आप सिलेक्ट करेंगे एंड कब तक आपका सर्टिफिकेट वैलिड है वो डेट आप सेलेक्ट कर लेंगे। ये सभी डिटेल्स आपके सर्टिफिकेट के ऊपर मेंशन होगी और जो अनरिजर्व्ड है इनके लिए कोई सर्टिफिकेट एप्लीकेबल नहीं होता है। इसके बाद आता है आर you differently abled, क्या आप दिव्यांग है, पीएच, अगर हाँ यस, नहीं तो आपको नो करना है। क्या आप एक्स सर्विसमैन है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना है। क्या आप एक स्वतंत्रता सेनानी डीएफएफ के आश्रित है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना है। अब आपसे एक सवाल दिया कि आ, क्या आप शासन देश संख्या जो कि यहाँ पर दी है दिनांक इकतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस से आच्छादित उत्तराखंड राज्य के स्थायी निवासी ऐसे प्रभावित बच्चों जिनके जैविक दत्तक मात पिता माता दोनों को की मृत्यु बच्चे के जन्म से 21 वर्ष तक की अवधि में हुई है, अगर आप इसके अंतर्गत आते हैं जो यहाँ पर नियम दिया गया है, शासन देश दिया गया है, तो आपको यहाँ पर यस करना है, नहीं तो आपको नो करना है। फिर आता है claimed category, sub category reservation. इसके बाद यहाँ पर आता है कॉन्टैक्ट डिटेल, यहाँ पर आपको आपकी ईमेल आईडी एंटर करनी है, जो भी आपकी ईमेल आईडी है पूरी ईमेल आईडी यहाँ पर एंटर कीजिएगा। इस ईमेल आईडी को दोबारा डाल करके वेरीफाई करना है। अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना है, मोबाइल नंबर को दोबारा डाल करके वेरीफाई करना है। अपना प्रजेंट एड्रेस आपको यहाँ पर एंटर करना है, जो भी आपका प्रजेंट एड्रेस है पूरा एड्रेस आप यहाँ पर भर दीजिए। और इस इसके बाद यहाँ पर आपकी जो डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट का नाम आप लोग एंटर करेंगे। एंड then यहाँ पर जो आपकी स्टेट है वो आपको सिलेक्ट कर लेनी है।
तो चलिए हम यहाँ पर इसको सेलेक्ट करते हैं एंड फिर यहाँ पर आपको आपका पिन कोड भी एंटर कर देना है। मैं ये एड्रेस डेमो के रूप में भर रहा हूँ, कोई रियल एड्रेस नहीं है। फिर आता है कि क्या आपका परमानेंट और जो प्रेजेंट एड्रेस है वो सेम है, अगर हाँ तो आप यहाँ पर टिक कर देंगे। फिर आपको आता है पैलेस ऑफ फिलिंग फॉर्म, यानी कि कहाँ से आप लोग आप इस फॉर्म को भरे, आपको आपकी जगह का नाम देना है, आपकी सिटी का नाम। अब आता है पासवर्ड। अब आपको यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। आ, पासवर्ड की जो लेंथ है वो कुछ ऐसी होनी चाहिए, आठ से पंद्रह करेक्टर के बीच में, एंड जो स्पेशल कैरेक्टर है जैसे कि यहाँ पर जो दिए गए ये आपके पासवर्ड के अंदर नहीं होने चाहिए, नहीं तो पासवर्ड नहीं बन पाएगा। तो बिना इन इन स्पेशल कैरेक्टर के एक, एक पासवर्ड आपको क्रिएट कर लेना है, उस पासवर्ड को दोबारा डाल करके वेरीफाई करना है, ये सिक्योरिटी की एंटर करना है, इन सभी जानकारी को चेक करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके सामने आपकी जानकारी का प्रीव्यू आ जाएगा, यानी कि जितनी भी जानकारी आपने भरी है इन सभी को आप यहाँ पर वेरीफाई कर सकते हैं। एंड अगर आप कोई जानकारी चेंज करना चाहते हैं तो आपको no I want to change some detail इसके ऊपर टिक करना है। बट अगर आप सभी जानकारी ये देख रहे हैं कि सही है तो आप यहाँ पर पहले वाले के ऊपर टिक करेंगे एंड सबमिट के ऊपर क्लिक कर देंगे। सबमिट के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ से ओके करेंगे एंड ओके करने के बाद में जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो हो जाएगा। और आपको अब क्या करना है, आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के लिए आप नीचे आएंगे, क्लिक है टू लॉगिन, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी नंबर डालना है, जो पासवर्ड आपने बनाया वो यहाँ पर डालना है, ये सिक्योरिटी की फिल करनी है एंड then login पर क्लिक करना है। Now guys आपके सामने आपका डैशबोर्ड आ जाएगा, आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट स्टेप इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन आपकी दी गई है और कुछ इन्फॉर्मेशन आपको भरनी है। जैसे कि यहाँ पर आती है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो आपसे पूछा कि आ, क्या आपको देवनागरी लिपि में हिंदी का कार्यकारी ज्ञान है, जैसे कि नॉर्मली हिंदी होती है, क्या वो आपको लिखनी आती है, तो आप यहाँ पर यस कर दीजिए। फिर क्वालिफिकेशन टाइप में आप सबसे पहले यहाँ पर हाई स्कूल सेलेक्ट करेंगे, फिर इसके बाद में आप नेम ऑफ डिग्री में हाई स्कूल सेलेक्ट कर लेंगे। अब आप यहाँ पर जो आपका बोर्ड स्टेट है जहाँ से आपने किया वो आप सेलेक्ट करेंगे एंड then आपका जो यूनिवर्सिटी बोर्ड है वो आप यहाँ पर बोर्ड सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका बोर्ड है यहाँ पर दिए गए हैं। अगर आपका बोर्ड इसके अंदर है तो वो सेलेक्ट करें, नहीं तो आप अदर के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर इसको सेलेक्ट करते हैं एंड then यहाँ पर आपको year of date of issuing on final year marksheet, यानी कि कब आपकी जो फाइनल ईयर की मार्कशीट है वो जारी हुई थी, वो आपको यहाँ पर लिखना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको बताना है कि हाई स्कूल सब्जेक्ट, तो आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। मार्क्स टाइप इसके अंदर आपके नंबर थे, मार्क्स, सीजीपीए, ग्रेड, तो मैं यहाँ पर मार्क्स सेलेक्ट करता हूँ। कितने नंबर आपको आए थे फिर आप वो यहाँ पर लिखेंगे, कितने में से आए थे वो आप मैक्सिमम मार्क्स के अंदर लिखेंगे और परसेंटेज आपकी आ जाएगी। अब आप ऐड एजुकेशन डिटेल्स इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसके बाद ये जानकारी आपकी यहाँ पर सेव होकर के आ जाएगी। सेम वे में आपको हाई स्कूल की जगह बारहवीं सेलेक्ट कर लेना है एंड then यहाँ पर नेम ऑफ डिग्री में आपको ट्वेल्थ सेलेक्ट करना है। बोर्ड आपको यहाँ पर सेम तरीके से इस प्रकार से सेलेक्ट कर लेना है। यूनिवर्सिटी बोर्ड आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा सेम तरीके से जैसे कि अभी आपने टेंथ की जानकारी भरी थी। ये देने के बाद में आपको यहाँ पर पासिंग ईयर बताना है और इसके बाद में आप सब्जेक्ट स्ट्रीम में बताएंगे कि किसके अंदर आपने बारहवीं की है, एग्रीकल्चर, आर्ट्स, कॉमर्स या फिर साइंस। फिर यहाँ पर मार्क्स टाइप आपको सेलेक्ट कर लेना है जो भी है आपका एंड then यहाँ पर अगर मैंने मार्क्स सेलेक्ट किया तो कितने नंबर आपको प्राप्त हुए थे वो यहाँ पर आपको एंटर करना है और कितने में से आपको ये नंबर आए थे वो यहाँ पर डाल देना है, परसेंटेज आ जाएगी एंड आप यहाँ पर ऐड एजुकेशन डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे।
अब अगर आपने ग्रेजुएशन भी किया तो या फिर डिप्लोमा किया वो आप सिलेक्ट कर लेंगे एंड बाकी की जानकारी ऐसे ही भर देंगे जैसे कि अभी आपने टेंथ ट्वेल्थ की जानकारी भरी है। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि क्या आपके पास प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की न्यूनतम अवधि की सेवा की है, अगर हाँ तो आपने यस करना है, नहीं तो आप नो कर दीजिए। क्या आपके पास एन सी सी बी प्रमाण पत्र है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। फिर आती है अदर डिटेल। आ, क्या आप ऊंचाई के मापन में छाती में छूट चाहते हैं? अगर आप चाहते हैं आपकी रिलैक्सेशन वाली कैटेगरी है तो आप यस करेंगे, नहीं तो आपको नो करना है। Physical and written exam centre city, तो फिजिकल और रिटन एग्जाम के लिए आप सेंटर सिटी के लिए किसको प्रेफरेंस देना चाहते हो आप सेलेक्ट करना है फर्स्ट, एंड then यहाँ पर सेकंड चॉइस आप किसको देना चाहते हो आप सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आपसे पूछा कि आपके खिलाफ कोई आपराधिक मामला लंबित है, कोई चल रहा है पेंडिंग केस, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। क्या आप कभी किसी बोर्ड के द्वारा डिब्रेड यानी कि निकाले गए हो, ब्लैक लिस्ट किए गए हो, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। अब यहाँ पर एक आईडी आप सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आईडी आपने सेलेक्ट किया उसका नंबर यहाँ पर डालिए एंड सबमिट के ऊपर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर फोटो एंड साइन अपलोड करने से पहले आपको इंस्ट्रक्शन दिया कि आपके फोटो का साइज 20 से 50 केबी के बीच में रहना चाहिए एंड सिग्नेचर का साइज आपका 10 से 50 केबी के बीच में रहना चाहिए। तो आप यहाँ पर टिक करेंगे एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके जहाँ पर भी आपका फोटो है वो आपको सिलेक्ट करके अपलोड करना है। मैं इस फॉर्म को डेमो के रूप में भर रहा हूँ, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ। तो मैं एक रैंडम इमेज यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ, इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आपका फोटो आ जाएगा। फिर आप यहाँ पर सेम तरीके से जो आपका सिग्नेचर है उसको सिलेक्ट करेंगे, जहाँ पर भी आपका सिग्नेचर है सिलेक्ट करें, यहाँ से ओपन करें एंड then आप यहाँ पर अपलोड के ऊपर क्लिक करें और यहाँ से आप ओके कर दें। अब आप देखेंगे कि आपका फोटो एंड साइन अपलोड हो चुका है। तो यहाँ पर आपको इमेज अपलोडेड और करेक्ट इसके ऊपर टिक करना है एंड then आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करके यहाँ से ओके करना है। अब आपके सामने आपके फॉर्म का कुछ इस प्रकार से प्रीव्यू आ चुका है। आपने जितनी भी जानकारी भरी है इन सभी को आपको यहाँ से वेरीफाई कर लेना है। आपको यहाँ पर टिक करना है। टिक करने के बाद आप क्लिक फॉर फाइनल सबमिशन यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे कि जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो चुका है। आप यहाँ पर click to print application form इसके ऊपर क्लिक करके इस एप्लीकेशन फॉर्म को यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करके प्रिंट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग Uttarakhand jail warder online form 2022 को भर पाएंगे। I hope ये प्रोसेस आपको पसंद आया होगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।